हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्या 14th JPSC का मास्टर प्लान। कि अगर आपका टारगेट जेपीएससी ही है, जो कि नो डाउट बाकी पीसीएस के मुकाबले में काफ़ी रिस्की है और काफ़ी अनसर्टेन है, क्योंकि इसका कोई कैलेंडर नहीं है, टाइम टेबल नहीं है, फिर भी वो कहते हैं ना कि अगर आपका टारगेट है तो फिर टारगेट है, तो आपको अभी से जो है तैयारी में लगनी होगी। तो जो है मास्टर प्लान क्या है दोस्तों, मास्टर प्लान क्या है आपको समझना होगा। यहाँ पे जो 95% स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनकी भी गलती नहीं है, आयोग का ही जो है ढीला ढाला रवैया है, कोई कैलेंडर नहीं है, कोई टाइम टेबल नहीं है। तो ये तभी जगते हैं जब नोटिफिकेशन आता है, और ये इनका फोकस कहाँ पे रहता है, बस पीटी पे रहता है, ठीक है, इसके आगे का कुछ प्लान नहीं है। 5% स्टूडेंट जो हैं यही जो है कंटिन्यूअस लगातार मेहनत करते रहते हैं और इनको पता है कि जो सिलेक्शन है फाइनल वो किस पे डिपेंड करेगा, मेंस पे। तो इनकी जो पढ़ाई होती है वो क्या होती है, मेंस कम पीटी की पढ़ाई होती है, मेंस कम पीटी की। और इन्हीं लोग का जो है पीटी निकलता है, इन्हीं लोग का जो है मेंस निकलता है और इन्हीं का जो है फाइनल सिलेक्शन होता है। बाकी तो ये कंपटीशन में है ही नहीं, ये कंपटीशन में है ही नहीं। और पीटी जो है ये 2 से 2.5 महीने स्पेशली पढ़ के तैयारी हो सकता है, लेकिन मेंस 2.5 से 3 महीने में करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, ठीक है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि मेंस में आंसर राइटिंग करना होता है, टॉपिक क्वेश्चन जो पूछ रहा है आप देख ही रहे हैं कितना डेप्थ में पूछा जा रहा है। क्रिटिकली एनालाइज, आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। आपने अलाउद्दीन खिलजी का मार्केट रिफॉर्म पढ़ा है, उसको क्रिटिकली एनालाइज करने बोला जा रहा है। आपने तिहत्तरवा और चौहत्तरवा जो है सेवेंटी थर्ड, तिहत्तर और चौहत्तर जो है संशोधन पढ़ा है, लेकिन आपको जो है उसका, अ, क्रिटिकली एनालाइज करने बोला जा रहा है, ठीक है। तो प्रॉब्लम वहाँ आती है कि मेंस में एक तो टॉपिक को कवर करना प्लस इन डेप्थ करना है। तो इसलिए हम लोग जो फोकस कर रहे हैं कि आपको नवंबर दिसंबर तक जीएस पेपर 3, जिसमें कि आपका हिस्ट्री है और Geography है, ये कंप्लीट करवा दिया जाए। साथ ही साथ आपका खोटा ये कंप्लीट करवा दिया जाए। और अभी कुछ दिनों पहले ही जो है हिस्ट्री का बैच स्टार्ट हुआ है, जिसमें एंशियंट हिस्ट्री कवर किया जाएगा, प्राचीन भारत और साथ ही साथ आपका झारखंड इतिहास। मैंने आपको बताया ही कि इतने टफ टफ क्वेश्चन पूछे गए, चाहे वो origin of Indus valley civilisation हो, सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति, या फिर अलाउद्दीन खिलजी का मार्केट रिफॉर्म का आलोचनात्मक परीक्षण हो, या फिर बिरसा मुंडा जी का भी जो क्वेश्चन टफ आया जो लोग समझ नहीं पाए, या फिर 1857 रिवोल्ट हो। हमारे स्टूडेंट जो है उनको कोई दिक्कत नहीं आई, क्योंकि जो आशीष सर हैं उतना कॉम्प्रिहेंसिवली जो है चीज़ों को कवर किए थे। तो इसका जो है आज लास्ट डेमो क्लास है साढ़े नौ बजे। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो लोग मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं 6299319155। और कल, कल से ज्योग्राफी का डेमो स्टार्ट रहेगा। कल 7:30 में जो है ज्योग्राफी का डेमो स्टार्ट होगा। ज्योग्राफी धीरज सर लेंगे और ज्योग्राफी में भारत का भूगोल और फिजिकल ज्योग्राफी ये कवर कराया जाएगा मैप के साथ। और देखिए खास बात क्या है कि जो भी टॉपिक हम लोग के यहाँ करवाया जाता है, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमिक्स हो, साइंस टेक हो, जो भी चीज़ें हैं वो आपको मैप कहाँ इस्तेमाल करना है, कैसे बढ़िया इंट्रोडक्शन लिखना है, मतलब आपको जो भी पढ़ाया जाता है आंसर राइटिंग मोड में, क्योंकि अल्टीमेटली आपको आंसर लिखना है यार, ठीक है। तो कैसे बढ़िया भूमिका लिखें, कैसे फ्लो चार्ट, कहाँ डायग्राम, कहाँ बॉडी में क्या चीज़ डालना है, कैसे अच्छा कंक्लूजन लिखना है, ये सारी चीज़ों आपको जो है वो समझाई जाएंगी। और बहुत जल्द खोरठा का भी जो है बैच स्टार्ट होने वाला है। अच्छा, फीस की बात कर लेते हैं। जहां मार्केट में हिस्ट्री का बैच आपको कम से कम 6000, नहीं तो इसका तो 10,000 तक जा रहा है। हम लोग के यहाँ चीप एंड बेस्ट 2000 रुपये में आपको दोनों चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं। प्लस हम लोग का बैच भी जो होता है कॉम्पिटिटिवली छोटा रहता है, 20 स्टूडेंट, 25 स्टूडेंट, ठीक है, ऐसे मतलब रहता है। उसी तरह Geography की बात करें, अगेन मार्केट में इसकी फ़ीस जो है 6000, 8000, 10,000 रुपये है। हम लोग के यहाँ जो फीस है वो मात्र 2000 रुपये। और कुछ ही दिनों में जो है हमारा खोरठा का बैच भी स्टार्ट हो रहा है।
और खोरठा में आपको चार डेमो क्लास मिलेगा, क्योंकि इसमें क्या है कि बहुत लोग, उनका नागपुरी रहा है, इंग्लिश रहा नहीं, हिंदी रहा है, ठीक है, अलग अलग चीज़ों से आ, अलग अलग सब्जेक्ट से आ रहे हैं, तो उनको चार डेमो क्लास दिया जाएगा ताकि आप देख सकें कि खोरठा में आप मतलब कंफर्टेबल हैं या नहीं है। और खोरठा में भी जहाँ फीस बाकी जगह आठ हज़ार दस हज़ार फीस है, हम लोग के यहाँ इसकी भी जो फीस है वो कितनी रखी गई है, ओनली थ्री थाउजेंड रुपीज़। और इसमें आपको पीडीएफ, क्योंकि ये लिटरेचर है ना, लिटरेचर में समझ में नहीं आता है कैसे लिखना है कैसे नहीं लिखना है, तो इसमें आपको पीडीएफ के साथ मिलेगा। जबकि हिस्ट्री में क्या है, आपको टॉपिक समझाया गया, पढ़ाया गया, क्वेश्चन दिया जाएगा और टेलीग्राम ग्रुप में आपको आंसर अपना सबमिट करना होता है। तो यहाँ पे आपको आंसर राइटिंग स्टार्टिंग से चलेगा, ठीक है, चाहे वो हिस्ट्री हो चाहे Geography हो। खोरठा में आपको टॉपिक पढ़ाया जाएगा। अब खोरठा जो है ये लैंग्वेज है, लिटरेचर लैंग्वेज वाला चीज़ है ये, तो इसमें आपको शुरू से पीडीएफ मिलेगा और उसके बाद में आपको जो है टेस्ट करवाया जाएगा, ठीक है। तो आज लास्ट हिस्ट्री का बैच, मतलब उसका डेमो क्लास आज लास्ट है, और कल जो है स्टार्ट होगा कल से Geography. और टारगेट यही है कि नवंबर दिसंबर तक आपको जीएस पेपर थ्री और खोरठा हो जाए, तब सोचिए आगे आपको कितना एडवांटेज रहेगा, है ना। जितना जल्दी सिलेबस कंप्लीट होगा, जितना ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट होगा, उतना ही जो है बाद में आपको जो एज मिलेगा। और लास्ट में फिर से कहना चाहूँगा कि आपको जो है इस 95 परसेंट का हिस्सा नहीं बनना है, आपको हिस्सा बनना इस पाँच परसेंट का जो मेंस कम पीटी करते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली नंबर किसका जुटता है, मेंस का जुटता है यारो। पीटी में तो क्या है कि जो आपको कट ऑफ मार्क है, मान लीजिए कि इसमें एक सौ तेईस रहा अनरिजर्व्ड का, तो ये कट ऑफ आपको आना चाहिए। लेकिन मेंस में तो ऐसा नहीं है। मेंस में जो है किसी को 550 भी आएगा, 600 भी आएगा, 610 भी आएगा, डिपेंड करता है, ठीक है। और घटिया आंसर लिखेंगे तो 450 भी आएगा। तो डिपेंड करता है कि आप कितना बढ़िया आपका जो है कंटेंट है, कितना अच्छा प्रेजेंटेशन है, बहुत कुछ डिपेंड करता है, है ना। इसलिए मैंने कहा कि कम समय में पीटी की तैयारी हो सकती है स्पेसिफिक, लेकिन मेंस की नहीं हो सकती है। तो बढ़िया क्या है कि आप मेंस कम पीटी का तैयारी करें और तब अपना जो है सिलेक्शन का चांस जो है वो पक्का कर ले। और हमारे यहाँ आप ज्वाइन क्यों करें, क्योंकि सेवन टू टेन जेपीएससी में बाईस लोगों का जो है पीटी एग्ज़ाम निकला था और बारह जो है फाइनल सिलेक्शन हुआ था। और इस बार भी तकरीबन हमको लगता है 25 स्टूडेंट का जो है पीटी एग्ज़ाम निकला है और काफ़ी बढ़िया, लास्ट टाइम से भी बढ़िया जो है फाइनल रिजल्ट होगा। तो ऐसा नहीं है कि हम लोग नए हैं, दो हज़ार इक्कीस से ही जो है हमारा बैच चल रहा है और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस हो रहा है, बहुत ही बढ़िया जो है रिजल्ट आ रहा है, तो आप ट्रस्ट कर सकते हैं। सेवन जेपीएससी में, सेवन टू टेन जेपीएससी में हमारे यहाँ से चार डीएसपी, दो जेएस, उसके बाद आपको जो है दो म्यूनसिपैलिटी सर्विसेज में और दो एजुकेशन सर्विसेज में सिलेक्शन हुआ है। और भी प्लानिंग में भी सीख गए हैं लोग। तो ऐसे जो है आपको फाइनल रिजल्ट में रिजल्ट आए हैं। उसी तरह इस बार भी हम लोग काफ़ी जो है होपफुल है कि बहुत बढ़िया रिजल्ट होने को है, तो इसलिए आप ट्रस्ट कर सकते हैं। और आप मेरी बातों पे ना जाए, केवल आप आएँ और डेमो क्लास करें। आज जो है लास्ट डेमो क्लास है हिस्ट्री का, और कल जो है Geography का डेमो क्लास रहेगा साढ़े सात बजे। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं मुझे Whatsapp नंबर पे जो है मैसेज करिए, six two double nine three one nine one double five. ठीक है यारो।